हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Vandana Rai Home Maker में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो जो है मैंने अपने कुछ मन की बातें शेयर करने के लिए बनाई हैं। फ्रेंड्स, जिन लोगों ने मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है उन लोगों के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि मैं एक हाउस वाइफ हूँ और मेरे हस्बैंड जो है गवर्नमेंट जॉब करते हैं और मेरे दो बच्चे भी हैं। और घर का सारा काम फिनिश करने के बाद मेरे पास जो दोपहर में दो या तीन घंटे बच जाते हैं, उस समय में मैं वीडियोस बनाती हूँ और यूट्यूब पर अपलोड करती हूँ। तो फ्रेंड्स, इन सब कामों में बहुत मेहनत लगती है और मेरे को काफ़ी दुख के साथ ये आप लोगों से कहना पड़ रहा है कि अभी तक मेरा चैनल मोनोटाइज नहीं हो पाया है, क्योंकि जैसा आप सभी लोगों को पता है कि चैनल को मोनोटाइज होने के लिए चार हज़ार घंटा वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट होने पड़ते हैं। तो अभी तक मेरा वॉच टाइम चार हज़ार घंटा नहीं हुआ है और ना ही मेरे सब्सक्राइबर एक हज़ार कंप्लीट हुए हैं। तो प्लीज़ जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं वो मेरी वीडियो को स्किप किए बिना पूरी वीडियो आप लोग प्लीज़ देखा करिए। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और फ्रेंड्स, मैं अपने सिर्फ एक ही चैनल पर आप लोगों के साथ बहुत सारी चीज़ें शेयर करूँगी, क्योंकि मैंने बहुत सारे कोर्सेज कंप्लीट कर रखे हैं, जैसे कपड़ों की कटिंग करना, उन पर एम्ब्रॉयडरीज़ करना और फैशन डिज़ाइनिंग से भी कुछ चीज़ें मैंने कंप्लीट सीख रखी हैं। तो डिज़ाइनर ड्रेसेस भी मैं डिज़ाइन करती हूँ, जैसा कि मैं अपने चैनल पर अपलोड किया करती हूँ, आगे भी करती रहूँगी। इसके अलावा मैंने पार्लर कोर्स भी कंप्लीट किया है, ब्यूटिशियन में भी मेरी काफ़ी इंटरेस्ट है और उसकी भी वीडियोस मैं अपने चैनल पर अपलोड करूँगी। और इसके अलावा सॉफ्ट टॉय मेकिंग, जैसा आप लोग देख सकते हैं, और उसके अलावा मेहंदी लगाना और फ्लावर मेकिंग और कुकिंग, ऐसी बहुत सारी कोर्सेज़ मैंने कंप्लीट कर रखे हैं और सबकी जानकारी मैं अपने चैनल पर आप लोगों के साथ शेयर किया करूँगी। तो मेरे आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरी वीडियोस को स्किप किए बिना अंत तक ज़रूर देखा करें। और मैं आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ कि ये ये मैंने कपड़े पर डिज़ाइन करके, ये एम्ब्रॉयडरी करके ये मैंने बनाया है। और ये मैंने इसको फ्रेमिंग करवा दिया था और लेकिन ऊपर से ये थोड़ा सा गड़बड़ लकड़ी हो गई थी तो ये मैंने इस पर पेपर लगा दिया है। ये काफ़ी पहले मैंने इसको बनाया था। तो ये सब चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। ये मैंने धागे से कढ़ाई करके कपड़े पर पहले इसको डिज़ाइन किया, फिर धागे से कढ़ाई करके राधे कृष्ण की ये तस्वीर मैंने बनाई है। और इस टाइप की बहुत सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ धीरे धीरे शेयर करूँगी। और ये सॉफ्ट टॉय मेकिंग आप देख सकते हैं, ये डॉल ये भी मैंने बनाई है। और इसके अलावा ये ये सब टॉय मैंने सब डिज़ाइन कर रखे हैं। और ये डॉल है एक, ये भी मैंने डिज़ाइन की थी। इसके अलावा ये मंकी और मार्केट में मैंने एक ऐसा टेडी देखा तो इसको भी मैंने बनाया, कपड़ा खरीद कर इसको भी मैंने बनाया है बड़ा सा, ये अपने बच्चे के लिए, रुद्र के लिए इसको मैंने बनाया है। तो ये सब चीज़ें मैं अपने चैनल पर धीरे धीरे सिखाऊँगी आप लोगों के साथ। और आप देख सकते हैं कि कपड़े पर एम्ब्रॉयडरी करके ये ये टेबल क्लॉथ मैंने बनाया है। ये बहुत प्यारा लगता है, आप इसको किसी भी चीज़ पर बिछा सकती हैं आराम से। तो ये साधारण सिलाई मशीन से ही ये एम्ब्रॉयडरी करना मैं आप लोगों को सिखाऊंगी। ये आप देख सकते हैं, ये किनारों पर ये जो आप देख रहे हैं, ये भी मैंने मशीन से ही बनाया है। और इसके अलावा ये जो ये जो एम्ब्रॉयडरी मैंने की है, ये भी मैंने सिलाई मशीन से, सिंपल वाली सिलाई मशीन से मैंने की है, जो अक्सर सबके पास होती ही है। और ये सब मैं अपने चैनल पर अपलोड करूँगी। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा आप लोगों का टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं सिर्फ आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग मेरी वीडियोस को पूरा देखा करिए और मेरे चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और मेरा सपोर्ट करें और मुझे मोटिवेट करें ताकि मैं और अच्छी अच्छी वीडियोस बनाती रहूं और आप लोगों के साथ शेयर करती रहूं। तो फिर मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।